ये आपके दैनिक जागरण का आज का संपादकीय पाठ है और संपादकीय पाठ एडिटोरियल आपको प्रीलिम्स में, मुख्य परीक्षा में, इंटरव्यू में हर जगह मदद मिलती है आप लोगों को यहाँ से एक सामान्य जानकारी भी मिलती है। अब आप सभी जानते हैं कि 2024 में हमारे देश में लोकसभा के चुनाव हैं। टोटल सीटें हैं 543 और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने जाते होंगे। अगर आपकी उम्र 25 साल हो चुकी है तो आप लोग लोकसभा का चुनाव लड़ सकते हैं। अब ये चुनाव कौन करवाता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत चुनाव आयोग की स्थापना की बात की गई। 25 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी। 25 जनवरी को आप लोग मतदाता दिवस मनाते हैं। नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे। अभी वर्तमान में कौन है ये आप लोगों को बताना है। कांग्रेस के पराभव का कारण अपेक्षाकृत कम योग्य उत्तराधिकारियों के कारण ही कांग्रेस समेत कई राजनीतिक दल संकट में हैं, कुछ तो डूब रहे हैं। चलिए आप लोग देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, पढ़ना है तो राजनीति से जुड़ा हुआ आर्टिकल है, बहुत यहाँ भी कुछ ना कुछ आपको सीखने को मिलेगा, लेकिन अगर आपको पढ़ना है तो पढ़ सकते हैं, नहीं पढ़ना है तो मत पढ़िए। और इसकी पीडीएफ Telegram पर डाल दूंगा तो आप लोग वहां से डाउनलोड भी कर सकते हैं। और आपको मालूम है 1885 में इस पार्टी की स्थापना हुई थी, ये भी याद रखिएगा। और मुझे लगता है कि देखिए कांग्रेस के नेताओं को भी मालूम है कि उनकी क्या कमजोरियां हैं, क्या वीकनेस है और कैसे सही होंगे, लेकिन वो शायद उसे देखना नहीं चाहते होंगे, एक्सेप्ट नहीं करना चाह रहे होंगे। इस तरह की भी बातें होती रही होगी। गरीबी घटाने से आगे की चुनौती, ये आर्टिकल पढ़ते हैं। प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय संस्था the Brook Brookings institution institution की एक हालिया अध्ययन रिपोर्ट में के अनुसार भारत ने अत्यधिक गरीबी का उन्मूलन करने में सफलता हासिल की है। और रिपोर्ट में कहा गया कि तेज विकास और असमानता में कमी के चलते भारत को यह कामयाब कामयाबी मिली है। रिपोर्ट में उल्लेख है कि कुल आबादी में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले प्रतिदिन एक दशमलव नब्बे डॉलर से कम खर्च करने वालों की संख्या दो हज़ार ग्यारह बारह में बारह दशमलव दो प्रतिशत से घटकर दो हज़ार बाईस तेईस में दो प्रतिशत पर आ गई है। यह गरीबों की संख्या में हर वर्ष जीरो दशमलव तिरानवे प्रतिशत की कमी के बराबर है। ग्रामीण क्षेत्रों में अत्यधिक गरीबों की संख्या घटकर दो दशमलव पाँच प्रतिशत और शहरी क्षेत्रों में एक प्रतिशत रह गई है। कहा गया है कि भारत में गरीबी गरीबों की संख्या में जो गिरावट बीते ग्यारह वर्षों में दर्ज हुई है, इससे पहले इतनी गिरावट तीस वर्षों में आई थी। और उल्लेखनीय है कि पिछले दिनों नीति आयोग द्वारा जारी एक जारी किए गए वैश्विक मान्यता के मापदंडों पर आधारित बहुआयामी गरीबी इंडेक्स के मुताबिक बहुआयामी बहुआयामी गरीबी कम करने में सरकार की विभिन्न लोक कल्याणकारी योजनाओं की भी अहम भूमिका रही है। और देखिए, नीति आयोग योजना आयोग को प्रतिस्थापित करके आया हुआ था। एमपीआई के मुद्दे नजर मद्देनजर वित्त वर्ष दो हज़ार तेरह चौदह में देश की उनतीस दशमलव सत्रह प्रतिशत आबादी गरीब थी, जब वित्त अब वित्त वर्ष 2022-23 में सिर्फ ग्यारह दशमलव अट्ठाईस प्रतिशत लोग एमपीआई के हिसाब से गरीब रह गए हैं। इन नौ वर्षों में सत्रह दशमलव नवासी प्रतिशत लोग यानी करीब चौबीस दशमलव बयासी करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी के दायरे से बाहर आए हैं। और इस परिप्रेक्ष्य में यहाँ संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि यूएनडीपी द्वारा प्रकाशित रिपोर्ट भी उल्लेखनीय है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत में वर्ष दो हज़ार भारत में गरीबी 2015-16 के मुकाबले 2019-20 के दौरान 25 प्रतिशत से घटकर 15 प्रतिशत के स्तर पर आ गई है। अब आप लोगों से मैं कहता भी हूँ कि इस तरह के जो संगठन हैं उनके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रखा करिएगा। यूएनडीपी, यूएनडीपी की बात कर रहा हूँ, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम की बात कर रहा हूँ मैं। इसकी स्थापना 22 नवंबर 1965 में हुई थी। न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। यह भी कोई छोटी बात नहीं है। विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ सहित सामाजिक सुरक्षा से जुड़े वैश्विक संगठनों द्वारा भारत में बहुआयामी गरीबी घटाने में खाद्य सुरक्षा योजना की जोरदार सराहना की गई है। आईएमएफ द्वारा प्रकाशित शोध पत्र में कहा गया है कि केंद्र सरकार द्वारा प्रचालित संचालित प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत मुफ्त खाद्यान्न कार्यक्रम ने कोविड नाइन्टीन की वजह से लगाए गए लॉकडाउन के प्रभावों की गरीबों पर मार को कम करने में अहम भूमिका निभाई है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न की योजना के तहत आठ अस्सी करोड़ से अधिक लोगों को मुफ्त अनाज, स्वच्छ ईंधन और के लिए उज्ज्वला योजना, सभी घरों में बिजली के लिए सौभाग्य योजना, पेयजल सुविधा के लिए जल जीवन मिशन एवं जनधन खाते की सुविधा आदि से लोगों को गरीबी से ऊपर लाने में खासी मदद मिलती है। खासतौर से गरीबियों के सशक्तिकरण में करीब इक्यावन करोड़ से अधिक जनधन खातों, जे करीब एक सौ चौंतीस करोड़ आधार कार्ड, ए करीब 118 करोड़ से अधिक मोबाइल उपभोक्ता, एम की शक्ति वाले जैम से सुगठित बेमिसाल डिजिटल ढांचे की असाधारण भूमिका रही है। इसी के बल पर गरीबों के खातों में सीधे आर्थिक प्रोत्साहन राशि स्थानांतरित हो रही है। और मैं आप लोगों से ये भी कहता हूँ कि जब आप लोग गरीबी पर कहीं लिख रहे हैं कुछ, तो सरकार की पहल लिखना होती है ना, सरकार की तरफ से क्या काम किए गए, तो इन सब का उल्लेख आप लोग वहाँ कर सकते हैं। यहाँ आईएमएफ की बात हुई है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की बात कर रहा हूँ, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष एक अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान है। इसका हेडक्वार्टर आपको वॉशिंगटन डीसी यूएसए में देखने को मिलेगा और 27 दिसंबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देना, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को सुविधाजनक बनाना, सतत आर्थिक विकास को बढ़ावा देना, भुगतान संतुलन की कठिनाइयों का सामना करने वाले सदस्यों को संसाधन उपलब्ध कराना, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संकटों को रोकना, उनसे उबरने में सहायता करना इसका काम है। वर्ल्ड बैंक की भी बात हुई है तो इसके बारे में भी याद रखिएगा, ये भी अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान है। इसका इसके वॉशिंगटन डीसी यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। इसकी स्थापना 7 जुलाई 1944 में हुई थी। जो आपका एजुकेशन सर्कल प्लेटफॉर्म है ना, वहाँ आप लोगों को इन सब के संस्थानों के बारे में बात की हुई है, तो वहाँ जाकर आप लोग देख सकते हैं।
वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा गत माह प्रस्तुत किए गए अंतरिम बजट। देखिए, चुनावी वर्ष में क्या होता है कि अंतरिम बजट आता है, एक पूर्ण बजट आता है और ये अंतरिम बजट चुनावी समय तक होता है जब तक नई सरकार ना जाए। अंतरिम बजट 2024-25 में बहुआयामी गरीबी से देश की जनता को पूरी तरह से मुक्त करने के पक्के इरादों प्रयासों की कवायद दिखी। अंतरिम बजट में वित्त मंत्री ने चालू वित्त वर्ष 2023-24 के बहु तहत बहुआयामी गरीबी के दायरे से बाहर निका, निकालने के उद्देश्य से विभिन्न मदों पर किए गए वित्तीय आवंटन की तुलना में औसतन 10 प्रतिशत से अधिक की बढ़ोतरी की है। और आप देखेंगे कि यह भी देश में एक और एक और गरीबों का कल्याण के लिए लागू की गई विभिन्न सरकारी योजनाएँ, मसलन सामुदायिक रसोई, one nation one ration card, Ujjwala Yojana, Ayushman Bharat, Poshan Abhiyan आदि से प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से गरीबी के स्तर में कमी लाने और स्वास्थ्य एवं भुखमरी की चुनौतियों को कम करने में सहायता मिली है। लेकिन अभी भी गरीबी की जो व्यापक चुनौती बनी है उसका सामना करने के लिए रणनीतिक रूप से आगे बढ़ना होगा। अब देखिए, इन योजनाओं का आप लोग उल्लेख कर सकते हैं आंसर राइटिंग में, निबंध में भी, जब सरकार की तरफ से आपको जो पहले लिखनी होती है। हमें इस पर ध्यान देना होगा कि गरीबों के सशक्तिकरण के साथ ही उनकी प्रति व्यक्ति आय में भी बढ़े। अभी भारत उन प्रमुख दस देशों में शामिल है जहां बीते बीस वर्षों में लोगों की आय में आसमान बढ़ोतरी हुई है। इस बात पर भी ध्यान देना होगा कि गरीबी, गरीब लोगों को मुफ्त अनाज के साथ उनके जीवन की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए भी अधिक प्रयास किए जाएं। और इतना ही नहीं, देश को की तेजी से बढ़ती आबादी के तहत गरीब वर्ग की नई आबादी की खाद्य सुरक्षा के लिए अधिक खाद्यान्न उत्पादन के रणनीतिक प्रयत्न भी जरूरी है। इस पर भी ध्यान देना होगा कि जन कल्याण के मद्देनजर लोगों को रेवड़ियां बांटने जैसा अभियान आगे ना नहीं बढ़े। ऐसी योजनाओं, योजनाएं ही आगे बढ़ाई जानी चाहिए जो होगी, जो गरीबी से लड़ाई में सहायक बन सकें और जो गरीबों, गरीब लोगों को उनकी आय बढ़ाने के लिए प्रेरित करने में सक्षम हो। सरकार को देश में अत्यधिक गरीबी का, का सामना कर रहे दो प्रतिशत लोगों और बहुआयामी गरीबी का सामना कर रहे करीब पंद्रह करोड़ से अधिक गरीबों को लक्ष्य के मुताबिक वर्ष 2030 तक गरीबी से बाहर रखने के लिए गरीबी कम करने से संबंधित विभिन्न योजनाओं के क्रियान्वयन की दिशा में अभी और अधिक कारगर प्रयास की डगर पर तेजी से आगे बढ़ना होगा। गरीबों की प्रति व्यक्ति आय बढ़ाने के मद्देनजर गरीब परिवारों के युवाओं को कौशल प्रशिक्षण और डिजिटल कौशल से सुसज्जित करने करके रोजगार से सशक्तिकरण के रणनीतिक अभियान को आगे बढ़ाना भी उतना ही आवश्यक है। लेखक Acropolis Institute of Management Studies and Research Centre Indore से जुड़े हुए, इंदौर के निदेशक हैं इसके डॉक्टर जयंती लाल भंडारी, इनके द्वारा यह आर्टिकल लिखा गया है। तपस्या। तपस्या क्या था कि अपने लक्ष्य के प्रति अपना सर्वस्व समर्पित करते हुए उसकी प्राप्ति को हो जाने तक निरंतर साधना में लीन रहना। तपस्या का अर्थ है केवल यह नहीं है कि हम सब कुछ छोड़कर पर्वतों अथवा कंदराओं अथवा किसी वृक्ष के नीचे आंख बंद करके बैठ जाएं। एक तपस्वी, तपस्या एक व्यापक शब्द है। किसी भी कार्य अथवा लक्ष्य के लक्ष्य हेतु पूर्ण समर्पण को समर्पण को तपस्या कहा जाता है। फिर चाहे वह लक्ष्य गृहस्थ जीवन से संबंधित हो या अथवा संसारिक मोह माया को छोड़कर ईश्वर प्राप्ति से संबंधित हो।
और तपस्या के लिए आप देखिए एक अनिवार्य शर्त यह है कि जिस लक्ष्य के लिए तपस्या की जा रही है उसके अतिरिक्त कोई भी अन्य विचार, चिंता अथवा तनाव मस्तिष्क में, मन मस्तिष्क में घर ना कर पाए, क्योंकि ऐसा होने की दशा में हमारा ध्यान पूर्णतः लक्ष्य पर केंद्रित नहीं रह पाएगा। और हम जब कहते हैं ना आप लोगों से कि अपना सौ परसेंट दीजिए, अपनी तरफ से पूरी तरह से झोंक दीजिए जो काम आप कर रहे हैं, तो उसी की बात कर रहा हूँ। अब एक नाव में सवारी करेंगे तो ज़रूर आप मंजिल तक पहुँच जाएंगे। अब एक दो चार में पाँव रखेंगे तो डूबना तय है और हम उसकी प्राप्ति में असफल हो जाएंगे अगर हम पूरा ध्यान नहीं देंगे। तपस्या में समर्पण समाहित होता है और समर्पण के भीतर एक जादुई चुंबकीय शक्ति होती है। यह शक्ति हमें और हमारे लक्ष्य को एक दूसरे की तरफ आकर्षित होने के लिए बल आरोपित करती है। और एक दिन ऐसा आता है जब हम अपना लक्ष्य प्राप्त कर लेते हैं। तपस्या हमें बुरे विचारों, दुर्गुणों, छल कपट, ईर्ष्या और एवं द्वेष से कोसों दूर कर देती है और हमारे मन पवित्रता के एक उच्चतम स्तर को स्पर्श कर लेता है। मन की पवित्रता हमें सृजन के लिए प्रेरित करती है। लोहे को जब तपा दिया जाता है तो वह नरम हो जाता है। ठीक इसी प्रकार जब हम अपने मन को तपस्या की अग्नि में समाहित कर देते हैं तो विनम्रता स्वयं ही हमारी तरफ खिंचती खिंची चली आती है। निष्कर्ष यही कि चाहे लक्ष्य चाहे कोई भी हो और कैसा भी हो, बिना तपस्या के उसे हासिल कर पाना नितांत असंभव है। यदि हमने जीवन में कोई लक्ष्य निर्धारित किया है तो हमें उसे प्राप्त करने के लिए निश्चित रूप से तपस्या एवं समर्पण की नौकार पर सवार होना पड़ेगा। अच्छा कॉलम लिखा जाता है, देखा करिएगा। ये बेहुदा बयान, कोई नेता बौखलाहट, घृणा या फिर किसी स्वार्थ के कारण किस हद तक गिर सकता है, इसका ताजा उदाहरण द्रमुक सांसद ए राजा का यह बेहुदा बयान कि भारत कोई देश ही नहीं है। उनकी समझ से भारत एक उपमहाद्वीप है जिसमें तमिल, मलयालम आदि अलग अलग भाषा और देश हैं। वह केवल क्षेत्रवाद और अलगाववाद को हवा देते देने तक ही सीमित नहीं रहे। उन्होंने जय श्री राम का नारा लगाने वालों को धिक्कारते हुए उन्हें मूर्ख करार दिया और साफ शब्दों में कहा कि हम तो राम के शत्रु हैं और भारत को माता के रूप में कभी स्वीकार नहीं करेंगे। यह केवल भड़काऊ बयान ही नहीं, एक ऐसा नफरती भाषण है जिसके लिए उन्हें कटघरे में खड़ा किया जाना चाहिए। और उन्होंने यह उकसावे वाला बयान तब दिया है जब एक दिन पहले ही सुप्रीम कोर्ट ने तमिलनाडु के मंत्री और मुख्यमंत्री एम के स्टालिन के बेटे उदयनिधि को उनके उस कथन के लिए फटकार लगाई जिसमें उन्होंने सनातन धर्म को डेंगू मलेरिया बताते हुए उसे खत्म करने की जरूरत बताई थी। और जब उदयनिधि ने यह सब कहा था तब जिन नेताओं ने उनका समर्थन किया था उनमें ए राजा भी शामिल थे। ऐसा ही समझा जा सकता है कि उदयनिधि को सुप्रीम कोर्ट से मिली फटकार से ए राजा की सेहत पर कोई असर नहीं पड़ा। ये आप लोग बताइए कि सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुई थी? संवैधानिक संस्था है तो किस अनुच्छेद के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है? ए राजा द्रमुक के सांसद भर नहीं है, वह मनमोहन सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं। टू जी घोटाले के लिए वह जिम्मेदार माने जाते हैं और जिन घोटाले घपले घोटाले में ने कांग्रेस की लुटिया डुबोने का काम किया उन उनमें टू जी घोटाला भी था। हो सकता है कि ए राजा को अपनी बेजा बयान के चलते तमिलनाडु में किसी बड़ी राजनीतिक कठिनाई का सामना न करने पड़े और इस तरह के वो बयान देते हैं तो उन्हें फायदा मिलता है वो तमिलनाडु में। देखिए एम के स्टालिन के बेटे को मिल रहा है ना।
लेकिन द्रमुक के आईएनडीआई का मुख्य घटक होने के नाते कांग्रेस और उसके अन्य सहयोगी दलों के लिए वह ना उगलते बनेंगे न निकलते। कांग्रेस आईएनडीआई के अन्य घटक ए राजा के बयान से असहमति जताकर या फिर उनके कथन को उनकी निजी विचार कराकर देकर अपना पल्ला नहीं झाड़ सकते हैं। सबसे पहले तो उन्हें यही बताना होगा, यदि ए राजा भारत को देश ही नहीं मानते तो फिर इंडिया नाम वाला गठबंधन बनाने की क्या जरूरत थी। यह पहली बार नहीं है जब तमिलनाडु में तमिलनाडु में राजनीतिक स्वार्थ के चलते फिर चलते हिंदी या फिर राम के नाम पर लोगों की भावनाएँ भड़काने का काम किया गया हो। यह काम वहाँ पहले भी किया जाता रहा है और इसी तरह वहाँ तमिल राष्ट्रवाद को भी उभारने की जरूर हरकत होती रही है। इस बार तो ये राजा सारी हदें पार कर गए। सुप्रीम कोर्ट को चाहिए कि वह उनके बयान पर स्वतः संज्ञान ले, क्योंकि ऐसे बिगड़ते बोल तो देशवासियों या फिर अलगाववादी संगठनों के तत्व बोले बोलते हैं और चूँकि ऐसे बयान देश की एकता और अखंडता को गंभीर क्षति पहुंचाने वाले हैं, इसलिए उन्हें सहन नहीं किया जा सकता है। अच्छी पहल। बिहार सरकार जल जीवन हरियाली को लेकर हमेशा सचेत प्रयासरत रही है। चाहे लुप्त हो रहे धुआँ, चाहे लुप्त हो रहे कुआँ, तालाब या फिर अन्य जल स्रोतों को पुनर्जीवित करने का मोर्चा हो या वन क्षेत्र को विस्तारित करने का मामला, विशेषकर नीतीश सरकार ने इस पर लगातार काम किया है। इसका सुफल भी देखने को मिल रहा है। जल प्रबंधन के लिए किए गए उपायों से कुछ जगहों पर जल स्तर में सुधार हुआ है। हालाँकि अभी बहुत काम करना शेष है, लेकिन यह सच है कि लगातार इस पर काम होता रहा तो हालात बहुत जल्द सुधर तक सुधर जाएँगे। एक संवेदनशील सरकार को पर्यावरण की चिंता होनी चाहिए। आज पर्यावरण वैश्विक चिंता का विषय है। ऐसे में अपने अपने हिस्से के काम कर लिया जाए तो संभावित भयावहता को कम किया जा सकता है। और एक और उल्लेखनीय कार्य करते हुए बिहार सरकार ने जलीय जीवों के संरक्षण को लेकर महत्वपूर्ण कदम उठाया। पटना में डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र की स्थापना की गई और इस तरह इस तरह का वह यह एशिया का पहला अनुसंधान केंद्र है जहां देश विदेश के विज्ञानी शोध करेंगे। विशेषकर गंगे डॉल्फिन पर शोध होगा, जो इस जलीय जीव के रहवास से लेकर प्रजनन व संवर्धन तक के मार्ग को सरल बनाने में सहायक सिद्ध होगा। गंगे डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय जीव का दर्जा प्राप्त है। गंगा में इस नेत्रहीन नेत्रहीन स्तनपायी जीव के साथ साथ घड़ियाल, कछुआ और ऊदबिलाव जैसे जलीय जलीय जीव जलीय जीव है और इनका संरक्षण भी महत्वपूर्ण है। गंगा में इन जीवों के संवर्धन में आने वाली अड़चनों पर अध्ययन होगा। जल की गुणवत्ता, अवैध शिकार, रहवास की कमी आदि के अध्ययन से एक रास्ता निकलेगा। निश्चित रूप से पर्यावरण संरक्षण में यह बड़ा कदम होगा। सरकार शोध के आधार पर अनुकूल वातावरण बनाने के प्रति सचेत रहेगी। लगातार प्रदूषण हो प्रदूषित हो रही गंगा के संरक्षण का भी रास्ता निकलेगा। जलीय जीवों के संरक्षण में आमजन की सहभागिता भी अति महत्वपूर्ण है। नेट जीरो की राह में बाधाएँ, ये भी अच्छा कॉलम लिखा जाता है, यहाँ देखा करिएगा। दक्षिण पूर्व एशियाई देशों देश इंडोनेशिया ने नेट जीरो के लक्ष्य को समय पर हासिल करने के लिए अपने देश में एक नए तरह के टैक्स, कार्बन टैक्स लागू किया है। इसका मकसद 2060 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन के लक्ष्य को हासिल करने की दिशा में अपनी प्रतिबद्धताएं जाहिर करना है।
इंडोनेशिया में कार्बन उत्सर्जन करने वाली इकाइयों को अब प्रत्येक एक टन कार्बन उत्सर्जन पर तीस हज़ार इंडोनेशियाई रुपया चुकाने होंगे। कार्बन टैक्स बिजली संयंत्रों, परिवहन, लुगदी और कागज़, पेट्रोकेमिकल्स, सीमेंट निर्माण सामग्री जैसे क्षेत्रों में पर लगाया जाएगा। कार्बन टैक्स लागू करने वाला इंडोनेशिया दुनिया का अट्ठाईसवां देश है। इस अवधारणा को सबसे पहले डेविड गार्डन विल्सन ने उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रतिपादित किया था। उन्नीस सौ नब्बे में फिनलैंड कार्बन टैक्स लागू करने वाला दुनिया का पहला देश था। कौन? फिनलैंड, उन्नीस सौ नब्बे में। मौजूदा समय में यह यह आर्थिक अवधारणा अलग अलग दरों के साथ Argentina Argentina, Canada, Chile, Japan Colombia, Denmark जैसे देशों में प्रचलित है। जलवायु परिवर्तन के दुष्प्रभावों को देखते हुए अब दुनिया विभिन्न तरीकों से कार्बन उत्सर्जन पर रोक लगाने को लेकर संजीदा होती दिख रही है। उरुग्वे ने नेट ज़ीरो कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य 2030, फिनलैंड ने 2035, ऑस्ट्रिया ने 2040, जर्मनी और स्वीडन ने 2045, अमेरिका ने 2050, चीन, रूस और इंडोनेशिया ने 2060, जबकि भारत ने इसे 2070 तक हासिल करने का संकल्प लिया है। नेट ज़ीरो से तात्पर्य कार्बन उत्सर्जन के स्तर को शून्य तक लाने के बजाय इसकी भरपाई उन प्रयत्नों पर ज़ोर देकर करनी है जो कार्बन अवशोषित अवशोषित करते हैं। इसमें वायुमंडल में आप देखिए ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में अपनी हिस्सेदारी को क्रमबद्ध तरीके से कम करने पर बल दिया जाता है। उन क्रियाकलापों को बढ़ावा देना होगा जो वातावरण से कार्बन को सोखने में समर्थ है। नेट ज़ीरो का लक्ष्य पाना तब तक मुमकिन मुमकिन नहीं होगा जब तक कि दुनिया जीवाश्म ईंधनों के इस्तेमाल पर रोक, वनोन्मूलन पर पाबंदी और नवीनीकरण ऊर्जा स्रोतों को बढ़ावा देने की दिशा में ठोस कदम नहीं उठाती है। जीवाश्म ईंधनों के इस्तेमाल को कम करना इस राह में एक बड़ी चुनौती है। कुल ऊर्जा जरूरतों का लगभग अस्सी प्रतिशत हिस्सा जिन जीवाश्म ईंधनों से प्राप्त होता है उनके इस्तेमाल की मानवता और पर्यावरण को भारी कीमत भी चुकानी पड़ती है। और जीवाश्म ईंधनों के अंधाधुंध इस्तेमाल से मानव स्वास्थ्य और पर्यावरण पर बुरा असर पड़ता है। इससे भावी पीढ़ी की ईंधन उपलब्ध भी प्रभावित होता है और इस पर आप देखिए निर्भरता घटाना तथा अक्षय ऊर्जा स्रोतों की अप, अपनाना ही मानवता के लिए श्रेयस्कर है। अच्छी बात है। ये भी टिप्पणियाँ रहती हैं, देख लिया करिएगा। ये आप देखेंगे सेमी कंडक्टर का हब बनने की डगर पर। चलिए इसे भी देख लेते हैं। तो विभिन्न इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में इस्तेमाल होने वाले और आम बोलचाल में चिप कहे जाने वाले सेमीकंडक्टर की जो भारी मांग इस दौरान पैदा हुई है, उसने तकरीबन हर अर्थव्यवस्था को प्रेरित किया है कि वे इसके उत्पादन में हाथ आजमाएँ। जिन देशों में इसकी मांग होने के बावजूद घरेलू स्तर पर विनिर्माण के कोई खास प्रबंधन नहीं है, उनके लिए एक सेमीकंडक्टर की कमी संकट पैदा कर रही है। वजह यह है कि हर काम में डिजिटल निर्भरता बढ़ने के कारण चिप एक अनिवार्यता बन गई है और पर इसे बनाना आसान नहीं है और इस कारण इसके लिए ज़्यादातर देश अपना आयात पर आयात पर निर्भर है। और अब ज़्यादा बेहतर यह माना जाने लगा है कि घरेलू स्तर पर इसकी इंडस्ट्री लगाई जाए ताकि इसकी नियमित आपूर्ति में कोई अड़चन ना नहीं आए। भारत में जो राह पकड़ी है वह इस मामले में काफ़ी आशाजनक है।
हाल ही में आप देखिए केंद्र सरकार ने दो सेमीकंडक्टर यूनिट गुजरात में और एक असम में लगाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इन तीनों संयंत्रों से हर वर्ष कुल 2602 करोड़ चिप बनेंगे और इससे न सिर्फ घरेलू इलेक्ट्रॉनिक वाहन, इलेक्ट्रिक उपकरण, ऑटोमोबाइल, दूरसंचार, रक्षा क्षेत्र की कंपनियों को पर्याप्त मात्रा में आसानी से एक किफ़ायती कीमत पर चिप की आपूर्ति हो सकेगी, बल्कि वैश्विक बाजार में भारत के प्रवेश का रास्ता भी खुलेगा। और इनमें टाटा समूह एवं ताइवान की कंपनी पावर चिप द्वारा गुजरात में लगाए जाने वाला वाले प्लांट है। दूसरा संयंत्र दूसरा संयंत्र असम में लगाया जाएगा। इसे टाटा समूह एक बड़ी ऑटोमोबाइल कंपनी के साथ मिलकर लगाएगा। तीसरा संयंत्र सीजी पावर का और जापान की रेनेसा इलेक्ट्रॉनिक्स कॉरपोरेशन संयुक्त तौर पर लगाएगी। उक्त तीनों परियोजनाओं में कुल एक दशमलव छब्बीस लाख करोड़ रुपए का निवेश होगा। वहीं इसके लिए एक अन्य कंपनी माइक्रोन की यूनिट पहले से लग रही है। सेमीकंडक्टर उद्योग को फलने फूलने के लिए तीन चीज़ों चीज़ें चाहिए होती हैं। इस उद्योग की पहली ज़रूरत डिजाइन इंजीनियरिंग इंजीनियरों की होती है। दुनिया में जितने सेमीकंडक्टर उद्योग से जुड़े इंजीनियर हैं उनमें से एक तिहाई संख्या में करीब तीन लाख भारत में ही है। देश में करीब सौ विश्वविद्यालय में सेमीकंडक्टर उद्योग के पाठ्यक्रम चलाने की शुरुआत की गई है और इससे बेहतरीन इंजीनियरों की आपूर्ति और बढ़ेगी। और दूसरी ओर ज़रूरत इस उद्योग के लिए फैब्रिकेशन सेंटर की होती है। और तीसरी ज़रूरत है ए टी एम पी यानी चिप बनाना, उसकी टेस्टिंग करना, मार्केटिंग करना, पैकेजिंग करके अंतिम उत्पाद बनाना। फैब्रि फैब्रिकेशन सेंटर की कमी को सरकार का ताज़ा फैसला पूरा करेगा, जबकि A T P A T M P भी स्थापित कर होने लगे हैं। इस तरह से सेमीकंडक्टर उद्योग की सारी ज़रूरतें भारत पूरी करने की दिशा में बढ़ रहा है। जहाँ भी सेमीकंडक्टर उद्योग पनपा है वहाँ इलेक्ट्रॉनिक उद्योग भी स्थापित हो, होता है। उम्मीद है कि भारत में इस तरह इलेक्ट्रॉनिक उपकरण बनाने वाली कंपनियाँ आएंगी। अभी भारत इलेक्ट्रॉनिक उपकरण उद्योग का बाजार 105 अरब डॉलर का है, जो अगले कुछ वर्षों में 300 अरब डॉलर का हो जाएगा। पूर्व में भी आप देखें कि सेमीकंडक्टर उद्योग लगाने की कोशिश हुई लेकिन सफलता नहीं मिली। और एक सेमीकंडक्टर बनाने के लिए सोलह हज़ार विभिन्न तरह की चीज़ों की ज़रूरत होती है। कई तरह की गैस चाहिए, अलग किस्म का पानी चाहिए, बेहद सूक्ष्मता से एवं अत्यंत सफाई से काम करने वाली प्रौद्योगिकी चाहिए होती है। अनुमान है कि भारत में अभी 25 अरब डॉलर की चिप की ज़रूरत है। जल्दी ये मांग 100 अरब डॉलर की होगी। आज घर के पर्दे और स्विच बोर्ड से लेकर इलेक्ट्रॉनिक कार और रॉकेट में चिप का इस्तेमाल होने लगा है। ईवी और आप देखिए प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल बढ़ने से इनकी इसकी मांग और बढ़ेगी। सप्लाई का जोखिम घटाने की पहल, तो असम को इसके लिए चुनने की एक खास वजह है। यह स्थान ताइवान, मलेशिया, वियतनाम और सिंगापुर जैसे उन देशों के करीब है जो सेमीकंडक्टर की पैकेजिंग और टेस्ट की धुरी माने जाते हैं। उल्लेखनीय कि वर्ष 2030 तक ग्लोबल सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री के बढ़कर एक ट्रिलियन डॉलर पहुंचने की अनुमान है। और सेमीकंडक्टर निर्माण में भारत के प्रवेश से वैश्विक सप्लाई की श्रृंखला में जोखिम घटेगा। ग्लोबल सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री में भारत की भूमिका अहम होगी। मौजूदा समय में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, औद्योगिक और इलेक्ट्रॉनिक क्षेत्र क्षेत्र में उद्योग जगत की समग्र जरूरतें जरूरतें चिप पर निर्भर हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित डिजिटलीकरण की मौजूदा तरक्की में भी सेमीकंडक्टर की अहम भूमिका है। आत्मनिर्भरता की फैक्ट्री भारत में अभी वैश्विक जरूरतों की तुलना में बहुत कम चिप बनाए बनाए जा रहे हैं और इससे भारत की अपनी आवश्यकताएँ भी पूरी नहीं पड़ रही हैं। इसके लिए भारत मुख्य रूप से ताइवान, चीन और अमेरिका पर निर्भर है। भारत सालाना करीब एक दशमलव नब्बे लाख करोड़ रुपए के सेमीकंडक्टर दूसरे देशों, खासकर चीन, ताइवान से मंगाता रहा है। हालाँकि इसके लिए कई कोशिश शुरू हो चुकी है जिससे कि देश इस मामले में आत्मनिर्भर हो सके और देश में सेमीकंडक्टर उद्योग की वृद्धि के लिए एक पूरा परिस्थितिकी तंत्र तैयार किया जा रहा है। और इसके लिए यानी कि सेमीकंडक्टर बनाने की फैक्ट्री लगाने के लिए प्रौद्योगिकी कंपनियों को 50 प्रतिशत वित्तीय सहायता देने का ऐलान भी किया गया। सेमीकंडक्टर सप्लाई की एक श्रृंखला विकसित करने के इरादे से देश में सेमीकंडक्टर डिजाइन पर पाठ्यक्रम भी शुरू किया गया है। सेमीकंडक्टर का मसला कुछ ऐसा बन गया है, इसे दुनिया की एक नई नई औद्योगिक क्रांति के रूप में देखा देखा जा रहा है। और जो देश सेमीकंडक्टर निर्माण और उनकी तकनीकी में दूसरों से आगे नहीं है, आने वाले वक्त में ना तो उसकी इलेक्ट्रॉनिक ज़रूरतें पूरी होंगी, ना ही वह वहाँ रोजगार पैदा करने वाला विकास हो पाएगा। पेट्रोल सोने के बाद चिप का नंबर, तो सेमीकंडक्टर के निर्माण की ओर भारत का बढ़ना वस्तुतः एक बड़े बदलाव का भी द्योतक है। यह बदलाव उस विरोधाभासी विडंबना पर प्रहार है कि कंप्यूटर आईटी में भारत खुद को हमेशा से अगुवा देश मानता रहा है, लेकिन उसी क्षेत्र से जुड़े अहम उत्पाद सेमीकंडक्टर के निर्माण में निर्याय निहायत फिसड्डी रहा है। हमारे देश में आप देखिए पेट्रोल सोने के बाद सबसे ज़्यादा आयात इलेक्ट्रॉनिक साजो सामान का होता है। हमारे देश में फरवरी 2021 से अप्रैल 2022 के बीच 550 अरब डॉलर के आयात बिल में अकेले इलेक्ट्रॉनिक्स वस्तुओं की हिस्सेदारी सड़सठ दशमलव सात अरब डॉलर है। ऐसे में smartphone, computer, laptop, notebook, television से लेकर स्मार्ट फीचर आदि कार्यों और वॉशिंग मशीन तक में लगने वाले सेमीकंडक्टर अगर भारत में ही बनने लगे तो ये चीज़ें बेहद सस्ती हो सकेंगी। हालाँकि आज की तारीख में ताइवान और चीन जैसे देशों ने सेमीकंडक्टर के क्षेत्र में अपना दबदबा कायम रख कर रखा है। ताइवान तो दुनिया में एडवांस सेमीकंडक्टर चिप का सबसे अग्रणी उत्पादक देश है। यहाँ तक कि खुद चीन भी अपनी सेमीकंडक्टर की ज़रूरतें पूरा करने के लिए कुछ मायनों में ताइवान पर निर्भर है। ताइवान की सेमीकंडक्टर निर्माता company Taiwan semiconductor manufacturing company T S M C दुनिया भर में आप देखते हैं कि सेमीकंडक्टर चिप की मांग के बड़े हिस्से की पूर्ति करती है। दुनिया में इस्तेमाल होने वाली वाले सभी चिप का आठ प्रतिशत ताइवान में बनता है। इसके बाद चीन चीन और जापान का नंबर आता है। अच्छा है कि ताइवान और चीन की इस बसच को तोड़ने के लिए हमारी सरकार टाटा और वेदांता जैसे समूह को अवसर दे रही है।
सिलिकॉन शील्ड का रूपक कहते हैं कि ताइवान को कब्जा, कब्जाने की ताक में बैठा चीन उस पर कोई सीधी सैन्य कार्रवाई इसलिए नहीं कर पा रहा है क्योंकि अभी वह खुद ताइवान से सेमीकंडक्टर आयात करने के लिए बेबस है और इसलिए ताइवान को चीन से बचाने वाली इस नीति को सिलिकॉन शील्ड का नाम दिया गया है। इस बारे में यह सच है कि सेमीकंडक्टर बनाने की प्रक्रिया इतनी जटिल है कि कोई नया देश उसे इसे रातों रात नहीं बना सकता है, लेकिन सही नीतियाँ अपनाकर और रास्ते में आने वाली बाधाओं को ख़त्म करके आयात पर निर्भरता को धीरे धीरे खत्म किया जा सकता है। भारत चीन से 40 प्रतिशत इलेक्ट्रॉनिक्स आयात घटा सकता है, बशर्ते यहाँ कुछ चीज़ों पर ठोस अमल किया जाए। जैसे सबसे पहले तो पीएम गति शक्ति स्कीम के तहत मिलने वाली रियायतों को ईमानदारी से लागू किया जाए और साथ ही भारत उत्पादों की इस भावना का ध्यान रखा जाए कि वे इस प्रतिस्पर्धी कीमतों पर अपने उत्पाद तैयार कर सकें। सेमीकंडक्टर का उत्पादन भारत में ही होने से न केवल भारत का आयात बिल कम होगा, बल्कि नौकरियों के सृजन के साथ मैन्युफैक्चरिंग के क्षेत्र में भी भारत की धाक जम सकेगी। छोटी चिप का बड़ा धमाल। आज सेमीकंडक्टर चिप का इस्तेमाल हर किस्म के इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में किया जा रहा है। हालाँकि एक दौर ऐसा भी था जब इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण में चिप नहीं होते थे। इस वजह से ऐसे तकरीबन सभी डिवाइस आकार में काफ़ी बड़े वजनी होते थे और काफ़ी जगह घेरते थे। घरों में मौजूदा desktop, computer, radio, cathode ray tube वाले टेलीविज़न श्रेणी में रखे जा सकते हैं। यह नहीं, सेमीकंडक्टर रहित इलेक्ट्रॉनिक उपकरण काफ़ी ज़्यादा बिजली की खपत भी करते थे, लेकिन जब से इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का आकार घटाने, उन्हें संचालन और बिजली की खपत के मामले में दक्ष बनाने के प्रयास विज्ञान जगत ने शुरू किए तो सेमी सेमीकंडक्टर का उपयोग समझ में आया और सेमीकंडक्टर की वजह से इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को स्लिम ट्रिम करने में सफलता मिली। Mobile, laptop, computer, TV, washing machine, यहाँ तक कि वे कार्य जो कार्य भी सेमीकंडक्टर पर निर्भर हो रही हैं, जिनमें तमाम कार्यों का संचालन वन टन यानी कि किसी बटन को छूने भर वन टच यानी किसी बटन को छू भरने से होता है। पढ़ा करिएगा इस तरह के एडिटोरियल। एक उबे हुए मानवीय की व्यथा खरी खरी तंज कसा जाता है। इधर उधर, इधर कतार उधर इंतजार, उत्तराखंड राजनीति, एक नए भारत का विकासवादी चरित्र। गुलामी की मानसिकता से देश का अर्थतंत्र बाहर आता है तो इसका कारण बीते एक दशक में भारतीय इतिहास, संस्कृति, परंपरा को केंद्र में रखकर किए गए विकास है। अपनी सांस्कृतिक विरासत के साथ पथ पर आगे बढ़ रहा है नया भारत। चलिए पढ़ सकते हैं आप लोग। तो इस तरह से आप देखेंगे कि आज के न्यूज़पेपर में जो आपका संपादकीय पाठ था उसकी कहानी खत्म होती है। अब आपका कोई सवाल हो मेरे लिए, सुझाव हो तो बता सकते हैं। मेरी तरफ से शुभकामनाएं। ईमानदारी से मेहनत करिए, ईमानदारी से आगे बढ़िए। धन्यवाद।